दोस्तों, डाउनलोड कीजिए Devbhoomi Career Point ऐप और उत्तराखंड संबंधी जितना भी सामान्य ज्ञान के टॉपिक्स हैं, साथ ही Uttarakhand group C practice sets आपको मिल सकते हैं एक क्लिक पर, बस हमारे एप्लीकेशन से। तो आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए Devbhoomi Career Point ऐप और विभिन्न कोर्सेज एवं प्रैक्टिस सेट्स का लाभ उठाएं। धन्यवाद। Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए दोस्तों, सामान्य हिंदी का एक महत्वपूर्ण टॉपिक यहाँ पे डिस्कस करेंगे, रिपोर्ताज क्या होता है। ठीक है, तो रिपोर्ताज जानने से पहले दोस्तों प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पर डिस्कस करते हैं। 2019 ग्रुप सी के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि रिपोर्ताज कैसा शब्द है, रिपोर्ताज कैसा शब्द है। ठीक है, अब इसका आंसर वही लोग दे सकते थे जिसने पढ़ा होगा इसके बारे में, रिपोर्ताज क्या है, ये कैसा शब्द है, इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर था फ्रांसीसी भाषा का शब्द है रिपोर्ताज। लेकिन भैया है क्या ये रिपोर्ताज, है क्या? ठीक है, तो इस टॉपिक को आज देखेंगे दोस्तों, सामान्य हिंदी का एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। ठीक है, कथेतर जो गद्य होता है, यानी कि कथा के अलावा जो गद्य रचनाएं होती हैं हमारी, लाइक इसमें बहुत सी रचनाएं आती हैं, रिपोर्ताज भी उनमें से ही एक है। कथेतर गद्य में जो रचनाएं होती हैं दोस्तों, फॉर एग्जांपल इसमें जो अन्य रचनाएं जैसे संस्मरण होता है, रेखाचित्र होता है, यात्रा वृत्तांत होता है, डायरी होती है। ठीक है, ये कथेतर गद्य के अन्य यहाँ पे पहलू हैं या रचनाएं हम बोल सकते हैं। उन्हीं रचनाओं में से एक होता है रिपोर्ताज। ठीक है, रिपोर्ताज यानी कि रिपोर्ट करना, एक हिसाब से रिपोर्ट देना, ब्यौरेवार रिपोर्ट देना। कोई घटना मैं देख के आ रहा हूँ तो उसको मैंने ज्यों का त्यों लिख दिया दोस्तों बड़े अच्छे तरीके से, यही कहलाता है रिपोर्ताज। ठीक है, आप जानेंगे इसके बारे में महत्वपूर्ण जो तथ्य हैं उनको जानेंगे, परीक्षा उपयोगी कौन कौन से तथ्य यहाँ से बन सकते हैं वो देखेंगे आप। और आपको ये क्वेश्चन याद रखना है, क्या पता रिपीट हो जाए फिर से। रिपोर्ताज किस भाषा का शब्द है? तो, तो फ्रांसीसी भाषा है। ठीक है, तो ऐसे भी क्वेश्चन पूछता है यूके ट्रिपल एस सी। अब हो सकता है नेक्स्ट एग्जाम में जो आ जाएगा क्वेश्चन कि संस्मरण क्या होता है। ठीक है, संस्मरण लिखने की शैली क्या है, यात्रा साहित्य मतलब, मतलब यात्रा साहित्य में क्या क्या विशेषताएं होती हैं। ठीक है, डायरी की क्या विशेषता है, तो ऐसे क्वेश्चन बना देता है यूके ट्रिपल एस सी। तो दोस्तों रिपोर्ताज की हम बात करते हैं। रिपोर्ताज फ्रांसीसी भाषा का शब्द है। गद्य विधा के रूप में इसका जो आविर्भाव या शुरुआत हुई वो द्वितीय विश्व युद्ध के आसपास हुई थी। एक हिसाब से जैसे हम बोलते हैं ना, मीडिया वाले पत्रकारिता करते हैं, रिपोर्टिंग करते हैं, उसी रिपोर्टिंग से लगभग लगभग मिलता जुलता ये एक हमारी विधा रचना है। ठीक है, उसी से मिलती जुलती एक विधा रचना है रिपोर्ताज। और कहाँ से शुरू होती है? द्वितीय विश्व युद्ध के आसपास से। ठीक है, रिपोर्ताज का जो अगर मैं बोलूँ कि मीनिंग क्या है भैया इसका, सामान्य हिंदी में मीनिंग हम इसकी देखेंगे तो रिपोर्ताज का अर्थ होता है रस एवं भावात्मक अंकन, यानी कि जो घटना मैंने देखी है भैया उसका रस और भावात्मक घटना जो अंकन है मैं करूँगा लिखते समय। ठीक है, यही कहलाता है रिपोर्ताज। अब इसको समझते हैं डेफिनेशन से।
रिपोर्ताज में देखिए लेखक किसी भी आयोजन, घटना, संस्था आदि की कलात्मक ढंग से व्यवहार रिपोर्ट तैयार करके प्रस्तुतिकरण करता है। यानी कि मैं एक लेखक हूँ दोस्तों, मैंने कोई आयोजन घटना देख ली या कोई संस्था की कोई महत्वपूर्ण बातें देख ली तो उसको एक कलात्मक ढंग से पिरो कर मैंने एक रिपोर्ट तैयार कर ली या प्रेजेंटेशन बना लिया, उसी को हम बोलेंगे रिपोर्ताज। और रिपोर्ताज की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है दोस्तों, यह केवल आंखों देखी घटनाओं पर ही होती है। यानी कि जो मैंने अपने आंखों से देखा प्रत्यक्ष, उसी पर मैं ये रिपोर्ताज लिखूंगा। ऐसा नहीं कि मैं काल्पनिक दुनिया में घुसकर रिपोर्ताज लिख रहा हूँ, ठीक है। काल्पनिक घटनाओं पर आधारित नहीं होता रिपोर्ताज। रिपोर्ताज केवल जेन्युइन घटनाओं पर लिखा जाता है जो कि मैंने देखा है अपनी आंखों से, ठीक है। तो आप समझ पाए होंगे कि रिपोर्ताज क्या होता है। रिपोर्ताज के जनक के रूप में हम रूसी साहित्यकार इलिया एहरेनबर्ग को स्वीकार करते हैं। यानी कि रिपोर्ताज की जो शुरुआत की, मतलब ये जो हमारी विधा है जो कि आज हिंदी में भी हमने अडॉप्ट कर ली, इस विधा को शुरू करने का श्रेय जाता है मूलतः किसको, एक हमारे रूसी साहित्यकार थे, रूस के सोवियत संघ था उस समय, इलिया एहरेनबर्ग, ठीक है। इन्हीं के द्वारा इस रिपोर्ताज की शुरुआत हुई थी। महत्वपूर्ण याद करिएगा। चलिए कुछ और महत्वपूर्ण पॉइंट देखते हैं। तो हिंदी हिंदी जगत में देखते हैं। अब हिंदी जगत में कब आया भैया रिपोर्ताज, ठीक है, बिल्कुल प्रत्यक्ष रूप से ऑफिशियल तरीके से हम देखेंगे तो हिंदी में रिपोर्ताज का जनक माना जाता है शिवदान सिंह चौहान को। बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन यही हो सकता है यूके ट्रिपल एस सी में कि हिंदी में रिपोर्ताज का जनक किसे कहा जाता है, तो हिंदी में रिपोर्ताज का जनक शिवदान सिंह चौहान को कहा जाता है। रूपा पत्रिका आती थी ना दोस्तों, कौन करता था संपादित इसको? रूपा पत्रिका हमारी सुमित्रा नंदन पंत जी संपादित करते थे, सुमित्रा नंदन पंत जी। तो इस पत्रिका के दिसंबर 1938 में हमारी शिवदान सिंह चौहान का एक रिपोर्ताज प्रकाशित हुआ जिसका नाम था लक्ष्मीपुरा। ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो लक्ष्मीपुरा को हिंदी का प्रथम रिपोर्ताज माना जाता है दोस्तों भारत में, हिंदी का। हालांकि इससे पूर्व हम बात करें तो जो रिपोर्ताज शैली है, क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध के आसपास ये शैली विकसित हुई है, ठीक है। पूरी तरीके से शैली कब विकसित हुई? जब द्वितीय विश्व युद्ध के आसपास, यानी कि द्वितीय विश्व युद्ध कब से चला था? उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 तक चला था, सेकेंड वर्ल्ड वॉर हमारा, ठीक है। तो उस दौरान ये शैली विकसित हुई और उसी के टाइम पीरियड पे आई हमारी लक्ष्मीपुरा, इसलिए हम ये टाइम पीरियड मानेंगे। लेकिन इससे पूर्व रिपोर्ताज शैली में एक व्यक्ति रचना कर चुका था जिसका नाम था चंडी प्रसाद सिन्हा। चंडी प्रसाद सिन्हा जी ने एक यहाँ पर रिपोर्ट लिखी थी, ठीक है, यानी कि जो प्रिंस ऑफ वेल्स आया था ना 1897 में, उस पर इस इन्होंने एक रिपोर्ताज लिखा था युवराज की यात्रा, लेकिन उसमें ये विधा विकसित थी ही नहीं, ठीक है। तो इसको एक रिपोर्ट मान लिया गया, मतलब युवराज की जो भारत यात्रा थी उसमें प्रिंस ऑफ वेल्स की भारत यात्रा हुई थी अट्ठारह सौ सत्तानवे में, उसकी भारत यात्रा का विस्तृत और ब्यौरेवार वर्णन किया था किसने? चंडी प्रसाद सिन्हा ने। यानी कि आंखों देखी घटना, मैंने बोला ना अभी, आंखों से जो देखा जाता है किसी घटना को, उसी को इसमें क्या कहते हैं, प्रेजेंटेशन में शामिल किया जाता है। तो उन्होंने अपने आंखों से जो भी देखा होगा चंडी प्रसाद सिन्हा जी ने, तो उन्होंने युवराज की यात्रा नाम से ये यहाँ पर रिपोर्ताज लिखा था, ठीक है। लेकिन हिंदी का पहला कौन सा माना जाता है? लक्ष्मीपुरा को ही ऑफिशियल तौर पे हम बोल सकते हैं, ठीक है भैया। प्रत्यक्ष जो प्रमाणीकरण देते हैं सभी अभी साहित्यकार लोग, तो वो हमारे लक्ष्मीपुरा को ही देते हैं।
लेकिन इसी शैली का विकास तो हुआ ही नहीं है, लेकिन उस शैली में पहले ही लिखा जा चुका है, एक रिपोर्ट तैयार की गई थी अठारह सौ सत्तानवे में। तो दोनों पॉइंटों को आपने याद रखना दोस्तों। प्रिंस ऑफ वेल्स की भारत यात्रा हुई थी, आपको पता है अठारह सौ सत्तानवे हमारे उत्तराखंड के लिहाज से भी बहुत ही महत्वपूर्ण वर्ष है, क्योंकि अठारह सौ सत्तानवे में कीर्ति शाह ने घंटाघर बनाया था, इसी टाइम पे तो बनाया था घंटाघर। महारानी विक्टोरिया भी आई थी ना, तो विक्टोरिया के साथ साथ प्रिंस ऑफ वेल्स जो भी है उनके आगे के खानदान वगैरह सब आए होंगे यहाँ पे। महारानी क्राउन के नीचे हम आ गए थे अठारह सौ सत्तावन के बाद, तो क्राउन एक्ट आ जाता है ना 1858 में, ताज का अधिनियम। तो यहाँ पर रिपोर्ताज शैली का ही कुछ इतिहास है दोस्तों, जो आपको पता होना चाहिए। अब रिपोर्ताज शैली में जो, या रिपोर्ताज में जो जो महत्वपूर्ण रिपोर्ताज है हमारे अभी तक के, उनके राइटर कौन है, क्वेश्चन यहाँ से भी बने थे। लास्ट एक एग्जाम में देखा था मैंने, तूफानों के बीच ये पूछा गया था, तूफानों के बीच रिपोर्ताज के लेखक कौन है, तो रांगे राघव जी ने लिखा है। इसके बाद बात करते हैं युद्ध यात्रा नामक रिपोर्ताज किसने लिखा है, धर्मवीर भारती जी ने लिखा है। नेपाली क्रांति कथा किसने लिखा है, तो फणीश्वर नाथ रेणु ने लिखा है। पेरिस के नोट्स नामक रिपोर्ताज किसने लिखा है, तो रामकुमार वर्मा ने लिखा है। पहाड़ों में प्रेममयी संगीत ये किसने लिखा है, तो ये उपेंद्र नाथ अस्क ने लिखा है। ये कुछ महत्वपूर्ण है, वैसे हिंदी के प्रमुख जो रिपोर्ताज हैं बहुत से हों। यहाँ पर देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण एक आ गया दोस्तों, अल्मोड़े का बाजार स्वराज्य भवन, बहुत महत्वपूर्ण है। अल्मोड़ा का बाजार, स्वराज्य भवन और इसके साथ साथ बंगाल का अकाल, ये तीन रिपोर्ताज लिखने वाला व्यक्ति है प्रकाश चंद्र गुप्ता, बहुत महत्वपूर्ण नाम है, ठीक है। इन्होंने तीन रिपोर्ताज लिखे हैं, स्वराज भवन, अल्मोड़े का बाजार और बंगाल का अकाल। पहाड़ों में प्रेममय संगीत भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पहाड़ से हम लोग सभी लोग रिलेट करते हैं, तो क्वेश्चन बन सकता है आगामी परीक्षा में। इसके अलावा बहुत सी है दोस्तों, जैसे कि वे लड़ेंगे हजार साल, हमारी एक रिपोर्ताज है शिवसागर मिश्र की। उसके साथ साथ चीनियों द्वारा निर्मित काठमांडू ल्हासा सड़क, ये जगदीश प्रसाद चतुर्वेदी जी का रिपोर्ताज है। इसके साथ साथ हमारा युवराज की यात्रा अठारह सौ सत्तानवे चंडी प्रसाद सिंह को भी लिया जाता है। और इसके अलावा मुक्ति फौज थी, श्रीकांत वर्मा का रिपोर्ताज है, ठीक है। तो बहुत से रिपोर्ताज है महत्वपूर्ण, अगर मैं यहाँ पे सभी बताऊंगा तो बहुत लंबा यहाँ पे सेशन हो जाएगा, ठीक है। जो महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट है वो मैंने यहाँ पे आपको दे दिया, जहाँ से क्वेश्चन बनने की 90 से शत प्रतिशत संभावना रहती है दोस्तों, ठीक है। इनमें एक और महत्वपूर्ण है दोस्तों, इसको भी आप याद करें थोड़ा हमारे कंट्री के लिहाज से, तो देश की मिट्टी बुलाती है, ठीक है, देश की मिट्टी बुलाती है, ये भी एक रिपोर्ताज है दोस्तों, महत्वपूर्ण है। और देश की मिट्टी बुलाती है रिपोर्ताज लिखा है भगत आनंद कौशल्यायन ने, ठीक है, ध्यान रखेंगे, भगत आनंद कौशल्यायन ने, ठीक है, देश की मिट्टी मिट्टी बुलाती है, तो इसको याद रखिए। धरती के लिए भी एक आप हमारा महत्वपूर्ण रिपोर्ताज है धरती के लिए, तो धरती के लिए रिपोर्ताज लिखा है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है, कैलाश नारद ने, कैलाश नारद, ठीक है।
तो ये कुछ महत्वपूर्ण रिपोर्ताज है दोस्तों जहाँ से क्वेश्चन बनने की संभावना है। जो भी महत्वपूर्ण यहाँ पर रिपोर्ताज के संबंधित फैक्ट थे या रिपोर्ताज की डेफिनेशन हो गई, पहला हिंदी में किसको मानते हैं हम, तो ये आपको हमने बता दिया यहाँ पे, ठीक है। तो ऐसे टॉपिकों से क्वेश्चन ज़्यादा बनने हैं आज की डेट में यूके ट्रिपल एस, क्योंकि देखिए दोस्तों सभी लोग लूसेंट सामान्य हिंदी की पुस्तक पढ़ते हैं, ठीक है। ठीक है, वो व्याकरण के लिए बहुत सॉलिड बुक है, ऐसा नहीं बोलूँगा कि बेकार बुक है, बहुत अच्छी बुक है लूसेंट सामान्य हिंदी। व्याकरण के जितने भी क्वेश्चन आते हैं वहीं से निकल के आते हैं। लेकिन उसके इतर भी कुछ टॉपिक है, जैसे पत्रकारिता और जनसंचार, ये गद्य विषय, गद्य विधाएँ वाला टॉपिक हो गया, ठीक है। इसके साथ साथ हमारा फीचर लेखन हो गया, कैसे होता है, कंप्यूटर फॉन्ट वगैरह हो गया। तो कुछ ऐसे टॉपिक है, हिंदी के प्रमुख साहित्यकार हो गए, तो ऐसे टॉपिक है दोस्तों जो लूसेंट में हमें कंप्लीट तरीके से नहीं मिल पाते, ठीक है। इसलिए इन टॉपिकों को देखना महत्वपूर्ण है। अब बहुत से लोग यहाँ पे देखिए मेरे से काफ़ी लोग बोलते हैं कि आप जो हमारे कोर्स चला रहे, जैसे उत्तराखंड जी के कोर्स चलाए तो वो कोर्स लगभग लगभग आपने उत्तराखंड यहाँ पे यूट्यूब पर दे ही दिया, तो उसका क्या महत्व है। तो कुछ को एक पॉइंट ऐसे होते हैं दोस्तों जो यहाँ पे आपको कोर्स में दिए जाते हैं, जिनके लिए ज़्यादा एफर्ट किया जाता है यहाँ पे, ठीक है। एक्चुअली क्या है दोस्तों, देखिए बहुत से लोग बोलते हैं कि आप पेड कोर्स शुरू कर दिया, आपने भी दुकान खोल ली, ऐसा नहीं है दोस्तों। कुछ लोगों की डिमांड पर ही ये काम शुरू किया जाता है। और दूसरा देखिए दोस्तों, थोड़ा यहाँ पे बाउंडेशन भी होती है। अगर मैं यूट्यूब पे काम कर रहा हूँ तो मैं तभी काम करता हूँ जब मेरे को फ्री टाइम होता है। लेकिन अगर आप मैं पेड ग्रुप दे रहा हूँ, अपनी कमिटमेंट कर रहा हूँ कि मैं आपको दो महीने में करवाऊँगा, तीन महीने में करवाऊँगा, क्योंकि मैंने आपसे कुछ लिया है। अगर मैंने आपको कुछ लिया है तो आपको कुछ देना भी ज़रूरी है, इसलिए मैं अपना टाइम मैनेज करके आपको यहाँ पर टॉपिक दूँगा पेड कोर्स में, ठीक है। एक ड्यूटी जैसी बन जाती है। तो एक रीज़न ये भी है दोस्तों। दूसरा देखिए दोस्तों, काफ़ी यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन वगैरह हमने बनाई है, तो एप्लीकेशन वगैरह के लिए भी क्या होता है दोस्तों, रिन्यूअल होता है उसका, बार बार उसमें अपडेट्स होता है, सिक्योरिटी हमें मेंटेनेंस देखना पड़ता है, तो इसमें काफ़ी एक्सपेंस होता है। यूट्यूब से इतनी अर्निंग नहीं होती जितनी आप लोग सोचते हैं दोस्तों, ठीक है। इसीलिए हमने सामान्य हिंदी का भी यहाँ पे पेड कोर्स शुरू किया है। उस सामान्य हिंदी के पेड कोर्स में आपको यही टॉपिक मिलेंगे जो आपको अन्य बुक्स में नहीं मिलते। सबसे मेन काम मैं आपके लिए क्या कर रहा हूँ, पेड कोर्स बनाने का मेन ध्येय ही है, क्योंकि उत्तराखंड हो सामान्य हिंदी का लगभग लगभग पूरा कोर्स मैंने यूट्यूब पर फ्री दिया है। भैया जो अफोर्ड नहीं कर सकते हो आप लोग फ्री पढ़े, मैं आपको हमेशा से टॉपिक देता था, देता हूँ, देता रहूँगा, आप लोगों के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जो लोग लेना चाहते हैं उनको तो लेने दीजिए, आप क्यों नेगेटिव कमेंट करते हैं हर वीडियो के नीचे जो भी ऐसे पेड कोर्स से रिलेटेड आती है, ठीक है। तो ऐसा मत कीजिए आप लोग, पर्सनली मेरे को मैसेज कर दीजिए अगर आप इंटरेस्टेड हैं या फ़ी पे नहीं कर पा रहे हैं, कुछ अब बात है, ठीक है। तो यहाँ पर इसीलिए दोस्तों ये कोर्स वगैरह शुरू किए जाते हैं, ऐसे पॉइंट वहाँ पे आपको मिलते हैं कोर्स में, ठीक है, कुछ ज़्यादा मिलते हैं, बहुत से रिसर्च होते हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण जो फ़ायदा है दोस्तों पेड कोर्स का वो ये होता है ना, आपको एक ही जगह पर पूरा मटेरियल मिल जाता है, आपको टाइम वेस्ट करने की आवश्यकता नहीं पड़ती। वो टाइम वेस्ट कौन कर रहा है, मैं कर रहा हूँ आप, आपके लिए। भाई पढ़ाना फ्री में ले लो, चलो पढ़ाना फ्री में ले लो, लेकिन आपके लिए सभी जगह का कंटेंट इकट्ठा करके एक जगह पर लाने का काम मैं कर रहा हूँ, अपना टाइम खर्च करके, उसी टाइम का मैं पैसा ले रहा हूँ, वो भी नाम मात्र का, ठीक है। यही मेरी फ़ीस है दोस्तों। मैं पढ़ाने में बहुत इंटरेस्टेड रहता हूँ, इसलिए इतने टॉपिक मैं हमेशा यूट्यूब पर भी देता हूँ। देखिए एक हिसाब से आप सोचिए, डेढ़ लाख का चैनल है, डेढ़ लाख के चैनल में आप देखते हैं हमेशा दो हज़ार से तीन हज़ार व्यू आते हैं एक वीडियो पे।
देख लीजिए ना आप, वन परसेंट भी यहाँ पे रेशियो नहीं आ रहा है, लगभग एक परसेंट व्यूज़ आ रहे हैं मेरे को, लगाइए आप, ठीक है। तो उसके बाद भी मैं लगातार आपको वीडियोस देता हूँ। अगर मैं चाहता आप बंद करता, क्विट कर लेता मैं, और भी काम है मुझे, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों ऐसे आप नेगेटिव कमेंट ना करें। आप पर्सनली अगर आप मेरे से बात करना चाहते हो तो हमारे व्हाट्सअप पे मैसेज करें या फेसबुक पेज पे मैसेज करें, ओके। तो चलिए मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट टॉपिक में। आज का टॉपिक ये कैसा लगा रिपोर्ताज आपको कमेंट बॉक्स में बताइए यार। मैं कभी नहीं बोलता कि लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लेकिन अब बोलूँगा मैं रोज़ वीडियोज़ में कि लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आता है तो कमेंट भी करें, अपनी प्रतिक्रिया देना, ताकि तभी तो नए लोग भी देखेंगे, जुड़ेंगे और कुछ लोगों को एहसास भी होगा कि आपने कुछ सीखा है, यहाँ से कुछ पाया है, ठीक है। चलिए मिलेंगे दोस्तों जल्दी, अपना ध्यान रखें, अच्छे से स्टडी करें, नेगेटिव लोगों से बचें और हमेशा पॉजिटिव रहें। और खासकर सबसे मेन थिंग जो होती है दोस्तों, सेल्फ मोटिवेशन और सेल्फ कॉन्फिडेंस, इसको कभी भी लो ना होने दें। यही आपकी सफलता का यहाँ पे बोल सकते हैं मेन वेपन है दोस्तों, ओके। चलिए मिलेंगे जल्दी। Thank you for watching guys. जय हिंद, जय उत्तराखंड।